रो मैंगो फिस करी बनाने के लिए या कच्छा आम मचली का सब्ची बनाने के लिए चाहिए प्याज, आलू, देखें आलू को यह से इस शेप में काटेंगे, कच्छा आम, कड़ी पत्ता, मिर्ची, लसन, सर्सो तेल, जीरा, सर्सो, लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी, नम्माक और मचली, क्या फिश, सर्सो मसाला बनाने के लिए आप एक कप में जीरा और सर्सो को अच्छे से बिगा दीजिए, और उसको मिक्चर में अच्छे से डालीए, उसमें लेसन, चार, अभी उसका मिशन बनाईए, लेखें, सर्सो मसाला रेडी हो गया, आप इसको सिल्बर्टा से भी कर सकते हैं, और भी अच्छा होगा, देखिए, मैं रोवु मचली ली हूँ, उसमें एक स्पोन हल्डी, हाफ स्पोन मिर्ची पाउडर और हाफ स्पोन नम्माग देके अच्छे से मिला दी, अभी उसको अच्छे से उसको ऐसे करके अच्छे से मिला दीजिए, उसको कुछ देर के लिए छोड़ दीजिए, गड़ाय में चार चमस्ट तेल डालके उसको गरम करने के लिए बिठा दीजिए, मैं इसमें सरसो तेल यूज की हूँ, आप रिफाइन ओली बॉयल भी यूज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, देखिए तेल गरम हो गया, उसमें अभी ही ये मचली हम ठोरूँगे, खोड़ा सा शाय करेंगे, ज्यादा नीज शाय करेंगे, अब हमें सा याद रखिए, मचली बनाने के पाइम में तेल गरम होने की बाद ही आप मचली डालेंगे, अगर हलका सा गरम होगा और उसमें आप मचली डाल देंगे, तो मचली नीचे से लग जाता है, कभी भी आता इसे लग गया, तो क्या करेंगे, ज्यासको बं कर ज़ूंगे इसके बार इसको टन करेंगे अब आलू को हम प्लेट में निकाल देंगे ये गरम तेल में हम कड़ी पत्ता, लेसंक, मिर्ची, मिर्ची आप देख के डालेंगे क्योंकि छोटे बच्चे अगर खा रहे हैं तो आप अबर भी कर सकते हैं कोई प्रोग्रम नहीं है जीरा वान पिंच, वान पिंच सर्सो डालके फोड़ा सब प्राइक की दिये उसमें कटी ही प्याज अगी डालेंगे देखिए प्याज का कलर राउन हो गया उसमें मैं आपको जो मसाला सर्सो मसाला दिखाई थी उसमें आप कर दो शोर्दाली बावरी की दिये उसके साद प्रा दमशार नहींा आप पूम चिली बाउडर आप पूम हल्दी बावरे डाय के उसमें राचर शर्सो से मिला दिखने लगे अभी देखिए, ये सरसो मसाला और ये सर मसाला में तेल छूट रहा है, तो उपर से फ्राइ किया हुआ फिश और आलो को उपर डाल देखिए, और हमेसा याद रखिए, ये मसालो को आप ज्यादा नहीं फ्राइ करेंगे, तो ये थोड़ा करवा लगता है, और देखिए, तो उपर से थोड़ा सा गरम पानी देखिए, उसको फोड़ी देर के लिए देखिए, मचली का सबजी बन गया, अभी आप क्या करेंगे, ऐसे थोड़ा बॉयल आलो में, ऐसे देखिएं कि आलो बॉयल हो गया नहीं, अभी हमें पता चल गया कि आलो बॉयल हो गया, अभी हम ये रो मैंगो ऐसे छोड़ देंगे क्योंकि ये मैंगो का खटापन वज़े से आलू बॉयल होना टफ हो जाता है तो इसलिए हम इसको पहले इसे टेस्ट करके उसके बाद मैंगो डालेंगे अभी देखिए कच्चा आमदी अच्छे से बॉयल हो गया अभी उपर से थोरा सा धन्यापता डालके हम गयास बन कर देंगे देखिए बन गया आपका रो मैंगो फिश करी या कच्चे आम मचली का सबजी आप इसको खाईए आप इसको रोटी चावल के साथ घा सकते हैं आप इसको खाईए और मेरी चैनल को सब्सक्रेब करना ना भूलिए थेंक्यू